Okay class, now let's move towards the selection sort. अब हम selection sort की तरफ आते हैं. Selection sort में हमने एक area ले लिए, इसी तरह सिंपर. अब हमने, हम selection sort में क्या करते हैं? We will find out the minimum element, minimal element from unsorted sublist. That element would be swap with the starting position of unsorted sublist, ठीक है? तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, class? इसको भी हम divide तो करते थे sorted और unsorted में लेकिन हम इसमें sorted और unsorted कुछ इस तरह से बना रहे होते हैं कि हम minimal element जो है जो minimum value होती है सबसे पहले उसको हम find out करते हैं उसको हम swap करा देते हैं first position से ठीक है starting position of the unsorted से फिर उसके बाद वो हमारी sorted sub list बनती जाती है कुछ इस तरह से जैसे कि हम इसमें से सबसे पहले minimal element find out करेंगे that is 1 हम 1 को swap करा देंगे 7 के सार्ट बागी का हमारा array बिल्कुल सेम वैसी रहेगा 7 की जगा 1 आ गया 4 आ गया 10 आ गया 8 आ गया 3 आ गया और 7 आ गया 1 की जगह पर यह हमारा हो गया pass 1 पास 2 में हम वापिस minimum element find out करेंगे पूरी array में से सबसे minimum element क्या था 3 unsorted का first element यह अब हमारा sorted element sorted sub list बनती जा रही है यह हमारी unsorted sub list है यानि के sub area है हमारी unsorted और यह sorted sub area अब हमने क्या किया 3 को swap करा देंगे 4 से 4 से swap कराने के बाद अब हमारी sorted सब area कुछ इस तरह से हो गई फिर हमने उसके बाद इसी तरह से minimum element वापस find out किया अब आप देख सकते हैं जब हमने 3 को 4 से swap कराया है तो हमारे पस क्या गया 3 यहां आ गया और 4 यहां आ गया फिर अब हमने unsorted में से सब से minimum find out किया again 4 आया 4 को हमने swap कराया फर्षट से यह हमारा कुछ इस तरह से सेलेक्शन सौर्ट काम करते है ठीक है अब हम इसकी कोडिंग देख लेते हैं क्लास